प्रतिक महिने में दो चतुर्थी होती है क्रिश्नपक्ष चतुर्थी और शुक्लपक्ष चतुर्थी कृष्ण पक्ष चतूर्थी को संकष्टी चतूर्थी और शुक्ल पक्ष चतूर्थी को विनायक चतूर्थी के नाम से जाना जाता है संकष्टी चतूर्थी पर गणेशी का व्रत रखा जाता है यहीं इस दिन चोथ माता का व्रत भी रखा जाता है गणेशी की पुजा दोनों व्रत में ही होती है तथा दोनों व्रत में ही चंद्रमा को अर्गे देकर व्रत खोला जाता है सभी 12 महीने और एक अधिक मास की चोथ मिलाकर 13 चोथ के व्रत किये जाते हैं कई लोग पूरे 13 चोथ के वरत करते हैं तथा कई लोग 6 चोथ का वरत करते हैं तथा कई 4 चोथ वरत करते हैं तथा कई दो चोथ वरत करते हैं तथा कई लोग सिर्फ एक बड़ी करवा चोथ का वरत ही रखते हैं सावन महीने की चोठ को 13 चोठ वरत में माना जाता है इसे गजानन चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है साल 2022 में सावन महीने की चतुर्थी तीथी 16 जुलाई शनिवार को दो पैर एक बचकर 27 मिनिट से शुरू होगी तथा 17 जुलाई रविवार सुभे 10 बचकर 47 मिट पर समाप्त होगी इसलिए इस बार सावन चोथ का वरत 16 जुलाई दिन शनिवार को रखा जाएगा आए जानते हैं इस दिन कुछ प्रमुक शहरों का चंद्रोदैस में क्या रहेगा